हेलो दोस्तों, welcome to E education channel. दोस्तों आज जो हम नोटिफिकेशन डिस्कस करने जा रहे हैं ये इंजीनियर्स के लिए है। ये वैकेंसी निकली हुई है Public health engineering department Assam से, राइट। इसमें जो है सिलेक्शन प्रोसेस है दोस्तों वेरी सिंपल, राइट। कोई भी आपका एग्जामिनेशन नहीं है, कोई इंटरव्यू भी नहीं है, सिर्फ आपका मेरिट बेसिस पे आपका सिलेक्शन होगा। तो मेरिट बेसिस पे जो है क्या-क्या इसमें कंसीडर किया जाएगा वो हम डिस्कस करेंगे दोस्तों। इसमें सैलरी स्ट्रक्चर जो है sixty thousand five hundred rupees starting salary आपकी होगी इन हैंड, राइट। तो आप अप्लाई कीजिए। तो देखते हैं इसमें डीपली इसको कैसे अप्लाई करना है, eligibility criteria and rest of others thing, right. और वीडियो के लास्ट में तीन और नोटिफिकेशन मिलेगा जो कि सेंट्रल गवर्नमेंट से रिलेटेड होगा, जहां की अदर कैंडिडेट भी अप्लाई कर सकते हैं। तो वीडियो के लास्ट में तीन नोटिफिकेशन देखिएगा जो कि तीन डिफरेंट ऑर्गेनाइजेशन के, के लिए है, राइट। और दोस्तों आप जो है ई एजुकेशन चैनल पर अगर आप एक्सेल सीरीज, एक्सेल सीखना चाहते हो तो M S Excel series start हुआ है, तो आप वहां ज्वाइन करके आप एक्सेल सीख सकते हो, राइट। तो चलिए देखते हैं इस नोटिफिकेशन में, और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। कोई भी डाउट हो तो आप Telegram पे जुड़ सकते हो, मैसेज कर सकते हो, वहाँ पे लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। करियर से रिलेटेड बहुत सारी चीज़ें वहाँ पे आपको मिल जाएंगी। तो चलिए देखते हैं इस नोटिफिकेशन में। यहाँ पे देखिए junior engineer सिविल के लिए वैकेंसी निकली हुई है, पब्लिक हेल्थ इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट में ये वैकेंसी निकली हुई है, राइट। नंबर ऑफ वैकेंसी जो है आपका एक सौ ग्यारह है। यहाँ पे ब्रेकअप दिया गया है, आप देख सकते हैं, राइट। और यहाँ पे अब देखिए इसमें जो है सैलरी सिक्सटी थाउजेंड फाइव हंड्रेड तक है, ग्रेड पे एटी सेवन हंड्रेड का है, राइट। आपका जो है इसमें अट्ठारह से अड़तीस एज दिया गया है। एज कैलकुलेट जो होगा एक जनवरी दो हज़ार इक्कीस का जो एक डेट है, इस डेट के जो है डेट के अकॉर्डिंग जो है आपका एज कैलकुलेट होगा। फाइव ईयर एक्स्ट्रा मिल रहा है एस सी एस टी को, ओ बी सी को थ्री ईयर एक्स्ट्रा मिल रहा है, राइट दोस्तों। अब यहाँ पे देखेंगे हम जो है आपका education qualification three year diploma मांगा है। बीटेक वाले भी अप्लाई कर सकते हैं, बट बीटेक का जो है इसमें कंसीडर नहीं किया जाएगा मार्क्स, राइट। सिर्फ जो है डिप्लोमा का, और डिस्कस करेंगे इसमें फर्दर। जो डिप्लोमा अगर आपने सिविल इंजीनियरिंग से किया है, ए आई सी टी से अप्रूव्ड कॉलेज से, तो आप अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए higher degree will not carry no weightage, will carry no weightage, right. तो यहाँ पे candidate must be the permanent resident of Assam, है ना। तो यहाँ पे एलिमिनेशन हो जाता है दोस्तों। और वीडियो के लास्ट में जो तीन नोटिफिकेशन मिलेगा उसमें आप अप्लाई कर सकते हैं जो कि Assam से नहीं है, क्योंकि यहाँ परमानेंट रेसिडेंट ऑफ Assam बोल दिया है, तो आप यहाँ सिर्फ Assam के कैंडिडेट ही अप्लाई कर पाएंगे। P R C issued in Assam for the education purpose as a proof of residency along with the applicant application proof form, right. Application form के साथ जो है आपको पीआरसी अप्लाई करने के लिए लिंक मैं बता दूंगा इसके, राइट। और candidate must be proceed the residential certificate of employment exchange in the state of Assam along with the application form. Application form के पास या तो पीआरसी चाहिए या फिर यहाँ पे रेसिडेंशियल सर्टिफिकेट एम्प्लॉय एक्सचेंज in the state of Assam से, ये दोनों में से कोई एक चाहिए तो आप अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए जो ट्वेल्थ का है वेटेज ट्वेंटी परसेंट लिया जाएगा, डिप्लोमा का वेटेज जो है आपका अस्सी परसेंट लिया जाएगा। इस दोनों के बेसिस पे आपका मेरिट लिस्ट तैयार होगा एंड then फिर आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए बुलाया जाएगा। राइट दोस्तों, तो दोस्तों आप अप्लाई कीजिए। अगर कोई डाउट होता है तो आप मुझे कमेंट कीजिए, मैं आपको रिस्पॉन्स करूंगा। यहाँ पे देखिए W W dot P H E dot Assam dot gov dot in या W W dot J J M A S S A M dot in, इस पे जाके आप अप्लाई कर सकते हैं। कोई भी डाउट हो तो कमेंट कीजिएगा। स्क्रीन पे जो तीन नोटिफिकेशन दिख रहा है इसको देखें और इसमें भी अप्लाई करें। और ज़्यादा दोस्तों अगर गवर्नमेंट जॉब से रिलेटेड नोटिफिकेशन आपको डेली चाहिए तो E education चैनल आप सब्सक्राइब कर लें। इस वीडियो को लाइक करें ताकि मुझे मोटिवेशन मिले, ताकि आपको डेली जो है आपको मैं नोटिफिकेशन गवर्नमेंट जॉब से रिलेटेड प्रोवाइड करा सकूं। Thank you for watching this video. All the best for your selection process. Thank you दोस्तों।